यूपीएसआई एग्जाम रूपी युद्ध की रणभेरी या रणरंका अब बज चुका है और कल ही ये सूचना आई थी कि 12 तारीख को आपका परीक्षा प्रारंभ हो जाएगी, 12 तारीख से आपकी परीक्षा प्रारंभ हो जाएगी। उसके साथ में ही आपके बहुत सारे डाउट्स, जिनमें से दो सबसे ज़्यादा थे कि सर एडमिट कार्ड्स का क्या होने वाला है, एडमिट कार्ड्स कब से आने वाले हैं, और दूसरा सबसे बड़ा, ज़्यादातर जो अदर स्टेट वाले बच्चे थे वो बहुत ज़्यादा मैसेज कर रहे थे कि सर Exam Centre कहाँ पे रहने वाले हैं। तो इस समय एक छोटी-छोटी ये गलतियाँ, जिस समय केवल आपको अपनी पढ़ाई में ध्यान देना चाहिए, पूरा अपना ध्यान पढ़ाई में रखना चाहिए, उस समय इन चीज़ों में अगर आप ध्यान दोगे तो आपका सब काम बेकार हो जाएगा। पर कहीं ना कहीं ये चीज़ें इंपॉर्टेंट भी हैं कि ADMIT CARD मिस ना हो जाए, ADMIT CARD, अ, हमको पता ना लगे, मतलब कुछ भी हो जाए, कुछ दिक्कत हो जाए कि ADMIT CARD कब इशू होने वाले हैं, कैसे इशू होने वाले हैं, इसके ऊपर एक छोटी सी वीडियो बनाना मैंने ज़्यादा ज़रूरी समझा। और Exam Centre से, अ, संबंधित बात भी बहुत ज़्यादा, अ, ज़रूरी आपको बतानी है। उससे पहले एक बात मैं आपको बता देता हूँ, आ, आपकी अब दोपहर में, अब के बाद, इसके बाद जो वीडियो आएगी वो मूल विधि प्रैक्टिस की वीडियो आएगी। अब टॉपिक वाइज हम प्रैक्टिस करेंगे, साथ में हिंदी का अब हम ओवरऑल टॉप टॉप क्वेश्चन निकाल के लाऊँगा, 40-40 के सेट बना के, ठीक है, मिक्सअप क्वेश्चन रखेंगे जिनसे आपकी बहुत बेहतर प्रैक्टिस होगी। साथ में आपका जो संविधान है उसके मिक्सअप सेट रखेंगे जिनमें से अति संभावित है। तो आप यदि चैनल पर नए आए हैं तो ये बिल्कुल निःशुल्क है आपके लिए, आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और, आ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ पर Telegram ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि पीडीएफ जो मूल विधि वाले क्वेश्चंस की दूँगा वो वहीं पे आपको मिल जाएँगी चीजें, और भी जानकारियाँ आपको सब वहीं पे मिलती रहेंगी। तो बिल्कुल अवेयर रहिए। और आपके लिए एक और अच्छी चीज का मैं इंतजाम करवा रहा हूं, उसके अपडेट मैं आपको शाम को दूँगा, कोई भी कमी आपकी तैयारी में नहीं छोड़ी जाएगी। अब बात करते हैं एडमिट कार्ड्स की। ADMIT CARD में एक बात लिखी हुई है, ये जो कल नोटिफिकेशन आया था, जो ये नोटिस आया था ऑफिशियल साइट पर, आप एक बार इसको देखो, यहाँ पे यहाँ पे आप इसको देखो, थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं आपको। ये तो पता लग गया है कि तीन चरणों में ये सारी बात है। हम सीधे अपनी बात पे बात करते हैं कि <clears throat> जो आपके एडमिट कार्ड्स हैं वो आपके एग्जाम डेट के, मानो कि आपका एग्जाम 12 तारीख को है, मानो आपका एग्जाम 12 तारीख को है, ये ध्यान से आप समझ लो, मानो आपका एग्जाम 12 तारीख को है तो तीन दिन पहले यानी कि 9 नवंबर को आपके हाथ में ADMIT CARD आ जाएगा, आपके हाथ में ADMIT CARD आ जाएगा। बट सबसे बड़ी दिक्कत तो ये बहुत सारे बच्चों को है कि सर ये नहीं पता कि Exam Centre पास आए या दूर आए, और यदि पास आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, पर यदि दूर आएगा तो हमको रिजर्वेशन करवाना पड़ेगा। <coughs> या अदर स्टेट वाले जो बच्चे हैं, जो एमपी से हैं, महाराष्ट्र हैं, राजस्थान से हैं, बिहार से हैं, <coughs> उनके लिए रिजर्वेशन वाली बात की बिल्कुल बात है। तो अगले ही पॉइंट में दिया गया है, एकदम स्पष्ट रूप से सुन लो, अगले ही पॉइंट में दिया गया है कि तीन दिन पहले आपको Exam Centre का पता लग जाएगा। किसका? Exam Centre का। बाकी फलाने स्कूल, कॉलेज या सेंटर में आपका एग्जाम होगा, एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। पर दस दिन पहले आपका क्या, दस दिन पहले आपको एग्जाम सिटी पता लग जाएगी। आपको <coughs> क्षमा चाहता हूं, थोड़ा सा सुबह सुबह ठंड का मौसम है, थोड़ी खांसी वगैरह है, ठीक है। एग्जाम सिटी आपको पता लग जाएगी किस सिटी में है, तो आप उसको देख के अपना एग्जाम, अपना रिजर्वेशन करा लीजिए, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। अब देखो बारह को है, बारह को एग्जाम है तो आज दो है, तो संभवतः आज आपके एडमिट कार्ड्स के बारे में कुछ ना कुछ <coughs> विज्ञप्ति या सूचना प्रोवाइड करेंगे। जैसे ही कोई सूचना विज्ञप्ति, अब आप पूरी तरह मुझ पर डिपेंडेंट रह सकते हैं इन चीजों के मामले में और प्रैक्टिस के मामले में। अब रिवीजन दबा के कीजिए, सारी चीजें आपको बताऊंगा, शाम को बताऊंगा कि अब किस समय क्या करना है, ठीक है। शाम को बताऊंगा, दोपहर में वीडियो डालूंगा और कल से प्रॉपरली आपके जो प्रैक्टिस टेस्ट हैं, जो प्रैक्टिस है, अब कोशिश करूंगा लाइव उनको रखूं मैं और लाइव आपके लिए सब चीजें वो मैं आपकी कराऊं। तो अभी दो, आज दो तारीख है तो दस दिन पहले का है, तो आज इन्हें कुछ ना कुछ प्रोवाइड करना चाहिए। पर एग्जाम सिटी आपको दस दिन पहले ही पता लग जाएगी और दस दिन पहले पहले पता लगेगी तो एग्जाम डेट भी आपको पता लग जाएगी और तीन दिन पहले आपको Exam Centre के बारे में पता लग जाएगा। अब Exam Centre के बारे में बात है कि सर Exam Centre कहां पढ़ने वाले हैं, अदर स्टेट वालों का बहुत ज्यादा क्वेश्चन है, तो आपको पता होना चाहिए अगर आप किसी स्टेट का एग्जाम भरते हैं तो आपको उस पर्टिकुलर स्टेट में जाके ही एग्जाम देना पड़ता है। यदि आप हरियाणा का फॉर्म भर रहे हैं तो आप इंडिया में कहीं से भी हो आपको हरियाणा जाना पड़ेगा, यूपी का भर रहे हैं तो यूपी ही आना पड़ेगा। और यूपी के 19 सेंटर्स पे, कितने पे, <coughs> सॉरी तेरह जनपदों में, यूपी के तेरह जनपदों के बारह बानवे सेंटर्स पे आपका एग्जाम होगा। तो यूपी के तेरह जिले हैं, यूपी से बाहर एग्जाम कहीं नहीं होगा। तो आप अपने मन को मजबूत रखिए, बिल्कुल भी घबराइए नहीं, हिम्मत से पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए, सब चीजें आपको जानकारी वाली जो बात होगी, आप जगह जगह यूट्यूब खोल के मत देखना, ठीक है। जो जानकारी आप मुझ पर विश्वास करते होंगे सब जानकारी आपको टाइम टू टाइम, बिल्कुल डिले नहीं करूंगा, टाइम के टाइम पहुंचा दूंगा। बट यार अब दबा के सब्सक्राइब करो, एक दो दिन में आपको बहुत बड़ी एक न्यूज भी मैं देने वाला हूं। बस शेयर करो, पढ़ो दबा के और अच्छे से रामजी पाठशाला सपोर्ट करो। रामजी की पाठशाला आपके सपोर्ट में है। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे रामजी की पाठशाला, मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।